चांगल्या हेतूने आणि या परिषदेसाठी अनेक लोकांचे।
सदुसठवें Dhamma chakra pravartan divas की आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। नमो बुद्धाय, जय भीम आप सभी को। दोस्तों मैं हूं आप सभी का दोस्त Ashwin ganvir और दोस्तों मैं इस वक्त पहुंच चुका हूं नागपुर की पवित्र दीक्षाभूमि पर। लेकिन बहुत से लोगों को ये नहीं पता कि यहाँ पे किस प्रकार का अरेंजमेंट किया जाता है, तो आज का ये व्लॉग इसी के ऊपर बेस्ड है। क्या अरेंजमेंट कहाँ कहाँ पे क्या की गई है, इसके ऊपर ये पूरा व्लॉग है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप लोग स्पेशली नागपुर के बाहर से अगर यहाँ पे आ रहे हो तो चलिए शुरू करते हैं ये व्लॉग मेरे साथ। दोस्तों अभी पूरा समझने की कोशिश करो। ये जो देख रहे हो ये दीक्षाभूमि का मेन एंट्रेंस गेट है। इसके लेफ्ट साइड में है अन्ना भाऊ साठे चौक और इसके राइट साइड में है काचीपुरा चौक। तो अगर आपको मेन एंट्री गेट से मेन गेट से अगर आपको एंट्री करना होगा तो राइट साइड में doctor Babasaheb Ambedkar कॉलेज है, यहाँ से मेन एंट्री दी गई है। जो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे कटघरे वगैरह लग चुके हैं। बांसबल्ली से यहाँ पे कटघरे का अरेंजमेंट किया गया है, देख सकते हो यहाँ से पूरा अरेंजमेंट किया गया है वो साइड से। तो यहाँ से आप लोग आओगे और यहाँ से हम लोग चलेंगे अंदर में। अभी दूसरी बात समझो, यहाँ पे लगाए गए हैं मेटल डिटेक्टर्स, ठीक है, इसको आपको क्रॉस करना पड़ेगा। यहाँ से हम लोग चलेंगे अभी अंदर। अभी ये देखो यहाँ से दो गेट्स दिए गए हैं, एक वी आई पी गेट है और सेकंड है जो सभी बौद्ध अनुयायियों के लिए ओपन रहेगा। यहाँ से हम लोग सीधा चलेंगे अंदर, बौद्ध आम्बेडकर प्रतिमेकडे व स्तूपात जाण्याचा मार्ग, ठीक है। इसके राइट साइड में आप लोग देखोगे तो सदुसठवें Dhamma chakra pravartan divas के उपलक्ष्य में बैनर लगाया गया है, जहाँ पे अध्यक्ष पूज्य भदंत आर्य नागार्जुन सुरेश जी की फोटो लगी हुई है। अभी हम लोग यहाँ से चलेंगे अंदर में। लेफ्ट साइड में आपको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल पढ़ने को मिलेगा। राइट साइड में बाईस प्रतिज्ञाएं दी गई हैं, वो भी आपको पढ़ने को मिलेगी। और यहाँ से सी सी टी वी लगे हुए हैं जो कंटिन्यूसली पुलिस निरीक्षण के अंडर में है। अभी हम लोग चलते हैं यहाँ से पूरा अंदर। राइट साइड में जो ये पैसेज देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे मीडिया वाली पूरी टीम रहती है और इसके लेफ्ट साइड में भी यहाँ पे मीडिया की टीम रहती है। अभी हम लोग चल रहे हैं अंदर। अभी ये जो पैसेज दिया गया ये टोटली बंद रहता है यहाँ से और यहाँ साइड से। ये हमें सीधा अंदर डायरेक्टली सीधा सीधा चलना है। और अभी हम लोग चलेंगे जहाँ पे बाबा साहब और तथागत भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा रखी गई है इस वक्त, ठीक है। अब ये है मेन एंट्री गेट, यहाँ से हम लोग अंदर जाने वाले हैं। लेकिन मैं आज मैं आपको अंदर लेके नहीं जाने वाला हूँ क्योंकि आपको अगर अंदर का व्यू देखना है तो आप पहले से देख सकते हो। यहाँ पे लगे हुए कटघरे, आप लोग यहाँ से अंदर डायरेक्टली नहीं जा सकते। यहाँ से हमें चलना है सीधा सीधा। और बहुत सी चीज़ें बताने वाला हूँ आज के इस व्लॉग में, तो वीडियो को अंत तक बने रहना क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है।
ठीक है। अब ये जो पैसेज है यहाँ पे dr babasaheb ambedkar कॉलेज के एन एस एस के स्टूडेंट्स वॉलेंटियर्स यहाँ पे अवेलेबल रहते हैं और उनका स्ट्रीट प्ले चलता रहता है जो कंटिन्यूसली हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहते हैं। अभी समझो दूसरी बात, यहाँ पे एक डोम लगाया गया है और ये स्टेज है जैसा धर्म बदलने के लिए, वो यही स्टेज पे आपको धर्म परिवर्तन किया जाता है। कंटिन्यूसली तीन दिन तक ये कार्यक्रम चलता रहता है और इसके बगल में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। ठीक है। अभी हम लोग यहाँ पे आते हैं तो तथागत भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा के हमें दर्शन होते हैं। ये गेट बंद रहता है, हमको सिर्फ डायरेक्टली बाहर निकलना पड़ता है। अब हम लोग चलते हैं अंदर, आगे चलते हैं। ये जो गेट देख रहे हो ये भी गेट बंद रहेगा। यहाँ से यहाँ पे पुलिस लोग खड़े रहते हैं तो यहाँ पे भी कोई चांस नहीं है। सीधा डायरेक्टली हम लोग अंदर चलते हैं तो dr babasaheb ambedkar जी की प्रतिमा के हमें दर्शन होते हैं। ये जो कटघरा है ये भी बंद रहता है और डायरेक्टली सीधा सीधा चलना पड़ता है। यहाँ पे दोस्तों हमें चप्पल उतारने की परमिशन नहीं है, हमें चप्पल पहने ही जाना पड़ता है। यहाँ से हम लोग डायरेक्टली अंदर चलेंगे। यहाँ पे मैटिंग वगैरह लगती है तो आपको सीधा अंदर चलेंगे हम लोग। अभी मैं आपको अंदर लेके नहीं जाऊँगा क्योंकि उसके वीडियोस ऑलरेडी हमने क्रिएट किए हैं। ठीक है। अब यहाँ से एंट्री करने के बाद ये वाला पैसेज बंद रहता है, ये पैसेज पूरा बंद रहता है क्योंकि हमें इधर डायरेक्ट एंट्री नहीं होती है। ये साइड से एग्जिट गेट लगाया गया है। ये जो गेट है आप लोग देख सकते हो, ये एग्जिट गेट है। यहाँ से हम लोग आते हैं तो यहाँ से directly left side left turn मारने के बाद dr babasaheb ambedkar कॉलेज से एग्जिट गेट दिया गया है, जहाँ से हमने शुरुआत किए थे स्तूप के दीक्षाभूमि के अंदर एंट्री के लिए, वहीं से एग्जिट भी होता है। अभी आपको इधर जाना है तो ठीक है, अदरवाइज़ आप लोग राइट में आके जो बोधि वृक्ष है, ऐतिहासिक बोधि वृक्ष ट्री है, यहाँ के भी दर्शन आप लोग कर सकते हो। और यहाँ पे अभी देख सकते हो दोस्तों पूरा भिक्खुन भिक्खुनी यहाँ पे रेस्ट कर रहे हैं और बाहर बाहर से लोग यहाँ पे आना चालू हो चुके हैं। जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। दोस्तों ये सीन देखकर मुझे इसी गाने की याद अभी यहाँ पे आ रही है। चलिए चलते हैं और अंदर में, जैसे कि आपको मैंने पहले बताया था कि हमें बाईस प्रतिज्ञा देखने को मिलेंगी, तो ये आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। यहाँ से अभी हम लोग चलेंगे बौद्ध विहार में। यहाँ भी भी मैं आपको अंदर नहीं लेके जाऊँगा, इसके वीडियोस ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है।
धम्म दीक्षा विधि का जो प्रमाण पत्र होता है वो इसी स्टॉल से मिलता है। दोस्तों देख सकते हो ये इतना बड़ा स्टॉल है। राइट साइड में धम्म दीक्षा सोहड़ा चलते रहता है कंटिन्यूअसली और लेफ्ट साइड में आपको इसका प्रमाण पत्र भी मिल जाता है। रजिस्ट्रेशन भी यहीं पे करना पड़ता है दोस्तों। दोस्तों महिला परिषद के ऊपर बेस्ड आज की थीम पर यहाँ पे इवेंट चल रहा है और दोस्तों ये वही स्टेज है जहाँ पे धम्म दीक्षा सोहड़ा चलते रहता है।
या परिसंवादाचं आभार प्रदर्शन उषाताई बौद्ध करणार आहेत आणि सांस्कृतिक कार्यक्रम जो आपला मधात होता तो थोडासा अनावधानाने आम्हाला असं वाटलं की थोडी वैचारिक मेजवानी पण गेली पाहिजे।
तो जिस दिन हम लोग आएंगे तेईस तारीख को और चौबीस तारीख को, तो मैं आपको यहाँ का नजराना दिखाऊंगा कि कितने लोग इस बार धम्म दीक्षा बौद्ध धम्म दीक्षा अपनाने वाले हैं, बौद्ध धर्म को अपनाने वाले हैं, क्योंकि इस बार का जो आंकड़ा है वो कम से कम तीस से चालीस लाख का होने वाला है, क्योंकि साउथ इंडिया से बहुत सारी पब्लिक इस बार आने वाली है।
मुंबईवरून वगैरे सगळे इतके विचारवंत या ठिकाणी आले आणि म्हणून मैत्रिणींनो जो सांस्कृतिक कार्यक्रम आहे तो या आभार प्रदर्शनानंतर आपण घेणार आहोत। या ठिकाणी संविधान जागर आहे तो संथागार फाउंडेशन।
त्यांना विनंती करते, उन्होंने हमें अपने।
दोस्तों क्या देख सकते हो, क्या ऑसम व्यू हमें रात को देखने को मिला, बहुत ही गजब का ये नज़ारा हमें देखने को मिला। सच में ये कोई जन्नत से कम नहीं है दोस्तों। जन्नत हमने भी नहीं देखी है और आपने भी नहीं देखी है, लेकिन दीक्षाभूमि को देखकर ऐसा मैं बोल सकता हूँ हंड्रेड परसेंट कि ये जन्नत से भी खूबसूरत चीज़ कोई है तो वो है हमारी नागपुर की पवित्र दीक्षाभूमि।